तो आप बने रहे हैं व्लॉग में तो आप बने रहे हैं व्लॉग में सो फ्रेंड्स यहां पर हम लोग निकल चुके हैं और आप देख सकते हैं आपको हर जगा स्नो ही दिखाई दे रही होगी क्योंकि आपको पता है यहां पर पिछले चार पांच दिनों से कंटिनियूसली दिन राद स्नो फॉल हो रहा है और इतनी जादा हर जगा स्नो खटी हो जाए वैसे तो कई कई साब भी कर दिया गया है और फिर भी कहीं है और जब हम चल रहे थे तो हमारे पैर नीचे धस जा रहे थे तो वह भी चलने में काफी मज़ा आ रहा था चलने में और यहां पर हम लोग की मस्ती शुरू हो गई है इसनो बोल बना के हम एक दूसरे पर खाफी अच्छा लग रहा था क्योंकि इसनो एकदम ताजी ताजी थी गिरती जा रही और मेल्ट होती जा रही थी तो बहुत सारी घटी हो गई थी और हम लोग इस तरीके से खेलने में लग गए और इसनो को देखते ही ना इकदम से मन कराता है कि चलो हम भी खेलते हैं किसे मस्ति करने अच्छा नहीं लगता तो यह तो अच्छी बात है कोई बुरी बात इसमें है नहीं है और यहां पर हम लोग का ना डैली का ही हो गया मतलब डैली सनो फॉल रहता है तो महें है तो मेरी वLahaha कर दो तीन महींने और आपको सचनो फॉल वाले उप्लस ऑन को मिलेंगे और मार्च तक तो ऐसे ही मौसम रहेगा उसके बाद थोड़ा सा चेंज हो सकता है पाद वैंज कि यूपा बार मार्च बार कर चेंज हो सकता है झाल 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 प्रेंड्स यहां पर आप देख सकते हैं बच्चों की भी मस्ती स्टार्ट हो चुकी है और बच्चों ने तो काफी देर तक खेला था बट मैंने यहां पर थोड़ा कम ही रिकॉर्ट किया है और इन लोग को बहुत मज़ा आ रहा था इनका बस चले तो यह और दो तिन घंटे यहां पर खेलते ही रहें बट अंदर से थोड़ा सा डर भी लग रहा था कि कहीं तव्य खराब ना हो जाए तो हमने का बस भी करो नेक्स टाइम के लिए थोड़ा सा मस्ती बचा दो नेक्स टाइम कर लेना और वैसे भी रोज ही तो होता रहता है और जब से 2022 स्टार्ट हुआ है ना तो हम लोग साथ में बाहर निकल रहे हैं पहली बार पहली बार मतलब स्नो में इस पहली बार में निकल रहे हैं वैसे तो आना जाना होता ही रहता है काम पड़ता रहता तो निकलना हो जाता है बढ़ सांत में और बहुत हमत कर के निकले हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा कडागे की सर्दी पढ़ लिए थी फ्रेंट्स झाल में झाल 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 यहां पर हम काड़ी का वेट कर रहे हैं और गाड़ी आती है तो हम निकलते हैं और आपसे मिलते हैं थोड़ देर में और हम लोग यहां पर शौप में शौप के पास ही में हम लोग पहुंच चुके हैं और हम जो भी लेना है सामान वगेरा हम फटाफट से लेकर निकलते हैं फिर घर को अब हम लोग आ गए हैं खर और बहुत ज्यादा सर्दी थी बहुत तेर हम नहीं रुके फटाफट से हमने जो सामान वगेरा लेने थे घर के बो लिया और हम लोग आ गए और हाथ देखे पूरी ठंडे हो गए धकड़ गए थे तो अब मैं कुछ बनाती हूं खाने के लिए क्या बनाती हूं तो गाइस यहां पर देखें हमारी बालकनी पूरी जो से भर गई है वैसे नौर्मली जब स्नौफॉल होता है ना तो इतना अंदर तक नहीं आती है बालकनी में अभी तो इन चार दिन हुआ है तो पूरा बालकनी में इसी वजह से आ गई और यहां पर मैं थोड़ा सामान एड़्जस्ट कर रही हूं जो लेकर आए थे अभी बांकी तो मैंने राशन वगेरा एड़्जस्ट कर दिया था था थोड़ा यहां पर रहे गया था और अब मैं लंच बना देती हूं लंच में मैं बना रही हूं पुलाओ वेजटेबल पुलाओ फटा- बन जाएगा यही टिक रहेगा भी और तो इसके लिए मफटाफट से लसन प्यांज वगेरा जब चॉप कर लेते हूं और मैंने कुकर को चड़ा दिया है उसमें और मैंने टाल दिया है और उसमें जीरा डालकर प्यांज लसन टमाटर और जोबी मैंने वेजटेबल कट करके रखी है वह मैं डालूँगी और देखिए बलाव बनकर रेटी है कितना खिला खिला बना है आजाए आप लोग भी खा लीजिए हमारे साथ लंच वगेरा करने के बाद बरतन वगेरा क्लीन करने के बाद थोड़ा सा नैप लिया थोड़ा सा रेस्ट लिया और अभी शाम के 5 ओक्लॉक हो रहे हैं पांच काड़ा ही ज्यादा तरपीते हैं तो वैसे भी कोवीड बहुत ज्यादा फैल रहा है तो ऐसे में यही ठीक है और यहां में एक तरफ दूद भी गरम करने के लिए रख देती हूं वैसे ही पहले से ही गरम था बट फ्रीज में रखा था ना तो थोड़ा ठंड़ा हो गया था और बच्चे तो काड़ा पीते नहीं है तो मैं बच्चों को दूद दे देती हूं यहां पर वैसे अर्णाव तो कभी थोड़ा सा कहके न वह समझता है कि कोवीड टाइम चल रहा है तो तो वह पी लेगा थोड़ा सा बट माहीं थोड़ा अगर आपको वीडियो थोड़ा सा भी अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक शेयर करें और चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरू करें तो फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो के साथ में तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखें रखें अचार आपसे पास जोड़ा आपसे लाइब ऑचार बाइब जावेज़ ऑीडियो के लाइब लाइब या इच्ट वीडियों